So hello everyone, once again very welcome back to new video. So final year JEE Mains 2024 January attempt, यानी कि यार पहला दिन आपका पेपर हो चुका है। वैसे स्टूडेंट्स यार जो कि आज मॉर्निंग शिफ्ट में, यानी कि पहला दिन इसीलिए क्योंकि यार बीई btech का आज से ही आपका एग्जाम स्टार्ट हुआ है ना। 24 जनवरी को भी यार पहला दिन एग्जाम हो चुका है, लेकिन उस दिन सिर्फ और सिर्फ बी आर्क एंड बी प्लानिंग वाले का एग्जाम था, मेनली engineering के लिए, यानी कि बीई btech का पेपर जो है आज से ही स्टार्ट हुआ है JEE Mains 2024 first attempt का, है ना। तो आज के इस वीडियो में हम लोग यार यही यही देखने वाले हैं कि 27 जनवरी जितने भी स्टूडेंट्स का जो कि 27 जनवरी शिफ्ट वन का पेपर हो चुका है, आप सभी का पूरा पेपर का डिटेल में एनालिसिस करने वाला हूँ यार। अभी यार जो है लाइव स्टूडेंट का बहुत सारे जो है फीडबैक में देख रहा था, लाइव स्टूडेंट का फीडबैक के बेसिस पे, मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस के बेसिस पे पूरा पेपर के डिटेल, पूरा पेपर का जो है डिटेल में एनालिसिस करने वाला हूँ कि पेपर का Difficulty लेवल आपका क्या था, कैटेगरी वाइज आपका एक्सपेक्टेड कट ऑफ्स आपका कितना होने वाला है, एक्सपेक्टेड Marks Vs Percentile आपके शिफ्ट में, यानी कि 27 जनवरी शिफ्ट वन में जो आपने जो जितने भी स्टूडेंट ने एग्जाम दिया है एंड बहुत सारे यार स्टूडेंट्स, यानी कि आपका अगर जो आगे एग्जाम है तो इसके बेसिस पे आपको पूरा ओवरऑल एक पता चल पाएगा कि हाँ आखिरकार किस तरीके से पेपर का Difficulty लेवल किस तरीके से आ रहा है, आ, कितना कितना जो है कैटेगरी वाइज एक्सपेक्टेड जो है कट ऑफ ये सब देखने को मिलेगा। तो जो भी स्टूडेंट आगे एग्जाम देने वाले हैं उन सभी स्टूडेंट भी इस वीडियो को बहुत ही अच्छे से देख सकते हैं। एंड बाकी यार यहाँ पे जितने भी स्टूडेंट का एग्जाम हो चुका है तो आप सबके आंसर की सबसे बिगेस्ट क्वेरी रहता है कि भैया आंसर की, ताकि मैं अच्छे से मिला सकूं कि मेरा एग्जैक्ट कितना मार्क्स आ रहा है। तो इसके लिए आप लोग जो है टेलीग्राम में ज्वाइन कर लेना, टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, टेलीग्राम में ज्वाइन कर लेना। एंड बाकी चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि JEE Mains 2024 से रिलेटेड और भी बाकी आगे जितने भी पेपर होंगे उन सभी का जो है पूरा पेपर का एनालिसिस वीडियो मिलेगा। उसके बाद फिर सेकेंड अटेम्प्ट से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो आएंगे एंड उसके बाद फिर आपका काउंसलिंग ये सबसे रिलेटेड पूरा वीडियो आते रहेगा, है ना। तो चलो फाइनली वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फाइनली यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं सबसे पहले कि आपका ओवरऑल पेपर का आखिरकार एकदम से एनालिसिस कर लेते हैं ना, कि पेपर का Difficulty लेवल क्या था। तो देखो यार यहाँ पे सबसे पहले देख सकते हो, जैसे कि मैथमेटिक्स की अगर बात करूँ तो मैथमेटिक्स में यार आपका बताया जा रहा है सत्ताईस अप्रैल शिफ्ट वन का पेपर, यानी कि सबसे पहला जो पेपर हुआ है मॉर्निंग शिफ्ट का सत्ताईस अप्रैल का, उसमें यार बताया जा रहा है कि मॉडरेट टू डिफिकल्ट, जो कि यार हर बार इसी तरीके से आता है। मैथ का पेपर ना तो बहुत ही ज़्यादा मतलब लेंदी नहीं एंड बहुत ही ज़्यादा ईजी भी नहीं, आपका मॉडरेट टू डिफिकल्ट लेवल आता है। नंबर ऑफ क्वेश्चंस की यार बात करें तो आपका ट्वेल्व से ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चंस पूछे गए थे with respect to eleven. Lengthy calculation, calculation के बारे में यार बताया गया कि आपका जो है मैथमेटिक्स में यार यही कर दिया जाता है कि यानी कि तीन चार कंसेप्ट को मिला करके चार पांच फार्मूला को मिक्स करके क्वेश्चन पूछा जाता है, जिसके बेसिस पे आपका क्वेश्चन यानी कि लेंदी हो जाता है। कैलकुलेशन ऐसे में बहुत ही ज़्यादा टाइम लग रहा होता है, इसीलिए मैथमेटिक्स का पेपर थोड़ा सा ज़्यादा हार्ड हो जाता है। Previous year questions with data change, बहुत सारे यार क्वेश्चंस ऐसे स्टूडेंट का फीडबैक में देख रहा था कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो भी स्टूडेंट अच्छे से लगा के गए हैं ना, डेटा को चेंज करके जो है आपका क्वेश्चन पूछा जा रहा है मैथमेटिक्स में। वेक्टर थ्री डी से आपका थ्री क्वेश्चन पूछे गए हैं, कैलकुलस में थ्री क्वेश्चन जो जिसमें से कि दो क्वेश्चन इंटीग्रल कैलकुलस से एंड एक क्वेश्चन जो है डिफरेंशियल कैलकुलस से आपका पूछा गया है। वहीं पर फिजिक्स सब्जेक्ट की बात करूँ तो फिजिक्स सब्जेक्ट यार आपका मॉडरेट पेपर देखा गया है, यानी कि बहुत ही मैथमेटिक्स की तरह तो बहुत ही हार्ड पेपर नहीं देखने को मिलता है। ट्वेल्व से ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चन पूछे गए हैं विथ रिस्पेक्ट टू इलेवेंथ, यानी कि यार ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चन कहने का मतलब ये नहीं है कि जैसे थर्टी क्वेश्चन होता है ना, तो थर्टी क्वेश्चन में हो सकता है कि सोलह क्वेश्चन जो है ट्वेल्व से पूछ लिया गया गया हो एंड फोर्टीन क्वेश्चन जो है इलेवन से, इस तरीके से मतलब थोड़ा बहुत एक दो क्वेश्चन का प्लस माइनस होता है इलेवन ट्वेल्थ में, लेकिन लगभग मतलब सेम नंबर ऑफ क्वेश्चन ही इलेवन ट्वेल्थ से पूछा जाता है। Fifty percent question previous year question, some question जो है आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखा गया है। बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे भी थे जो कि स्टूडेंट का फीडबैक आ रहा है कि डायरेक्टली फार्मूला बेस्ड क्वेश्चंस भी फिजिक्स में देखने को मिल रहा है, यानी कि डायरेक्टली फार्मूला पुट करो, यानी कि आप कैलकुलेशन ऐसा में लेंदी कर दिया जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि मतलब है ना फार्मूला पुट करो उसके बाद फिर एक लाइन में आंसर आ जाएगा। कैलकुलेशन में आपका जो है लेंदी कर दिया जाता है, इसीलिए थोड़ा सा मॉडरेट पेपर हो जाता है, मॉडरेट Difficulty लेवल हो जाता है ना। करंट इलेक्ट्रिसिटी से बताया जा रहा है दो क्वेश्चंस देखने को मिले हैं। वहीं पर केमिस्ट्री में बात करूँ, केमिस्ट्री इजी टू मॉडरेट हमेशा हमेशा की तरह इजी टू मॉडरेट पेपर देखने को मिला। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से सबसे ज्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चंस, उसके बाद फिर इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री से, उसके बाद फिर फिजिकल केमिस्ट्री से आ, मतलब कम नंबर ऑफ क्वेश्चंस देखने को मिले हैं ना। फिजिकल केमिस्ट्री में यार ज्यादातर क्वेश्चन जो है न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछे गए हैं, यानी कि थ्योरेटिकल क्वेश्चन बहुत सारे, यानी कि डिफरेंट शिफ्ट में आप लोग देखोगे ना, जैसे जैसे आपका आगे एग्जाम होगा दूसरे दूसरे शिफ्ट में देखोगे कि फिजिकल केमिस्ट्री में कभी कभी कर दिया जाता है कि आपका थ्योरेटिकल क्वेश्चन भी पूछा जाता है, लेकिन इस शिफ्ट में ज्यादातर क्वेश्चन आपको न्यूमेरिकल ही देखने को मिले होंगे। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से रिएक्शन बेस्ड डायरेक्टली एनसीईआरटी से पूछे जा रहे हैं। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में जो यानी कि इस तरीके से दे दिया जाता है दो प्रोडक्ट का इस तरीके से रिएक्शन करके फाइनल जो है प्रोडक्ट क्या बनेगा, है ना, तो इस तरीके का क्वेश्चन डायरेक्टली एनसीईआरटी से पूछे जा रहे हैं। तो ये होगा पेपर का Difficulty लेवल सब्जेक्ट वाइज, लेकिन ऊपर में आप देख सकते हो ओवरऑल पेपर वाज मॉडरेट, यानी कि overall physics chemistry and mathematics तीनों सब्जेक्ट को मिला करके एक लाइन में कहा जाए कि सत्ताईस अप्रैल का शिफ्ट वन का पेपर बहुत ही ज़्यादा टफ था या फिर मीडियम था या फिर बहुत ही ज़्यादा ईजी था, तो यानी कि यार बहुत ही ज़्यादा ना तो टफ था, बहुत ही ज़्यादा ना तो ईजी थी, ईजा था, ईजी था, यानी कि ओवरऑल पेपर जो है आप लोग मॉडरेट Difficulty लेवल कह सकते हो, है ना। तो ये हो गया आपका पेपर का Difficulty लेवल। अब ये बात कर लेते हैं JEE Mains 2024 यानी कि फर्स्ट दिन यानी कि सत्ताईस जनवरी शिफ्ट वन का जितना भी स्टूडेंट एग्जाम दे दिया है, आखिरकार आज के Difficulty लेवल को देखते हुए आपका कैटेगरी वाइज कट अप्स कितना देखने को मिल रहा होगा, यानी कि कितना मार्क्स आप लोग का आ जाएगा आज के एग्जाम में, ताकि आप लोग का कट ऑफ क्लियर हो जाएगा। कट ऑफ क्लियर करने का मीनिंग ये होता है कि यानी कि just qualify for JEE Mains and eligible for JEE advance, यानी कि जेई एडवांस के लिए एलिजिबल हो जाओगे, जेई एडवांस का रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, जेई एडवांस का आप लोग एग्जाम देने के लिए एलिजिबल हो जाओगे। सबसे पहले जनरल कैटेगरी का देख सकते हो, अगर जो आपका 90 प्लस मार्क्स आ रहा है, आपको लग रहा है कि हाँ मेरा 90 प्लस मार्क्स आ जाएगा, जितने भी स्टूडेंट का सत्ताईस जनवरी शिफ्ट वन का पेपर था, तो आपका जनरल कैटेगरी से हो आपका जो है कट ऑफ क्लियर हो जाएगा, एटलीस्ट कट ऑफ क्लियर हो जाएगा, है ना। कट ऑफ क्लियर करने का मीनिंग ये नहीं होता है कि आपको एनआईटी में कंफर्म एडमिशन हो ही जाएगा, है ना। मे बी आपका होम स्टेट, आपका अगर जो यानी कि लोअर एनआईटी रहेगा, आप होम स्टेट से है तो मे बी मतलब मिल सकता है, लेकिन बहुत ही कम चांस रहता है कि जस्ट आप लोग कट ऑफ क्लियर करो एंड आपको एनआईटी कॉलेज में एडमिशन मिल जाए। वहीं पे जनरल ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का 78 प्लस मार्क्स पे आपका कट ऑफ क्लियर हो रहा होगा। ओबीसी कैटेगरी का 82 मार्क्स, एससी कैटेगरी का 58 plus marks and ST category का 52 प्लस मार्क्स। अब फिर फाइनली बात करते हैं, ये हो गया आपका category wise expected cut off, यानी कि इतना इतना मार्क्स अगर जो आपको लग रहा है कि आ जाएगा तो आपका कट ऑफ बहुत ही ज़्यादा यानी कि बहुत ही ईजिली क्लियर हो जाएगा। अब फिर फाइनली बात कर लेते हैं एक्सपेक्टेड Marks Vs Percentile, यानी कि सत्ताईस जनवरी शिफ्ट वन के Difficulty लेवल को देखते हुए आपका Marks Vs Percentile क्या देखने को मिल रहा होगा। 99 परसेंटाइल के लिए अगर जो आप ट्राई कर रहे हो तो आपका अगर जो 190 प्लस मार्क्स आपको लग रहा है कि हाँ 180 प्लस, मतलब मिनिमम यार 180 प्लस तो होना ही चाहिए, 190 के अराउंड अगर जो आ रहा है तो आप पूरा एकदम से सेफ साइड में हो कि आपका 99 परसेंटाइल एकदम से आ ही जाएगा। 98 परसेंटाइल के लिए 176 प्लस मार्क्स, 97 परसेंटाइल के लिए 162 प्लस मार्क्स, 96 परसेंटाइल के लिए 180 प्लस, 140 8 प्लस मार्क्स एंड उसी तरीके से 94, 5, 92 एंड 90 परसेंटाइल के लिए देख सकते हो। सबसे पहले बात करें 99 परसेंटाइल अगर जो आ जाता है आपका, यानी कि 180 प्लस मार्क्स 190 मार्क्स के राउंड में आ जाता है, तो ये गारंटीड आपका हो गया कि यानी कि टॉप एनआईटी में आपको सीएससी ब्रांच को कंफर्म मिल जाएगा, यानी कि टॉप एनआईटी में टॉप ब्रांच मिल जाएगा। वहीं पे आपका 96, 97 परसेंटाइल के राउंड में आता है, यानी कि 150 मार्क्स 160 मार्क्स के राउंड में, तो आपको टॉप का एनआईटी टॉप या तो फिर लोअर ब्रांचेज, यानी कि अगर जो टॉप एनआईटी मिलेगा, यानी कि टॉप 5 का एनआईटी में अगर जो आप चाहोगे तो उसमें जो आपको मे बी लोअर ब्रांचेज मिल रहा होगा। अगर जो आप टॉप ब्रांचेज की तरफ जाओगे तो आपको लोअर एनआईटी मिलेगा एंड लोअर ब्रांच की तरफ जाओगे तो आपको टॉप एनआईटी मिलेगा, है ना। यानी कि दोनों एक दूसरे के अपोजिट होगा। अगर जो टॉप ब्रांच लोगे तो आपको एनआईटी थोड़ा सा लोअर मिलेगा, अगर जो ब्रांच को थोड़ा सा लोअर करोगे तो टॉप का एनआईटी आपको मिल जाएगा, है ना। तो इस तरीके से आपको देखने को मिला मिल रहा होगा। अगर जो आपका नाइन्टी फाइव परसेंटाइल आ जाता है, यानी कि वन थर्टी मार्क्स के राउंड में आता है, तो आपको कोई ना कोई एक एनआईटी कोई ना कोई ब्रांच के साथ टिल लास्ट राउंड काउंसलिंग यानी कि सी सेप काउंसलिंग तक आपको मिल सकता है। मे बी यार आपको जोसा के सिक्स राउंड काउंसलिंग तक मिल सकता है। अगर जो ये सब सारी चीज़ें नहीं समझ में आ रही कि ये जोसा क्या होता है, सी सेप क्या होता है, तो यार आपका यानी कि एग्जाम होने के बाद first attempt second attempt exam होने के बाद फिर आपका काउंसलिंग होता है एंड उसके बाद फिर आपको N I T and triple I T, G F T I, I I T colleges में आपका एडमिशन हो रहा होता है ना, यानी कि आपके रैंक के बेसिस पे। तो आपका जोसा में आपका सिक्स राउंड होता है, round one, round two, round three सभी का कट ऑफ भी डिफरेंट जाता है। यानी कि राउंड वन में उन सभी स्टूडेंट को कॉलेजेस का अलॉटमेंट होता है जिसका कि रैंक बहुत ही अच्छा रहता है, बहुत ही अच्छा परसेंटाइल, बहुत ही अच्छा मार्क्स रहता है, तो उन सभी को राउंड वन में ही कॉलेज मिल जाता है। राउंड टू को उससे थोड़ा सा कम मार्क्स, फिर इसी तरीके से करते करते राउंड सिक्स तक आपका जोसा काउंसलिंग होता है। उसके बाद फिर स्पेशल राउंड होता है यानी कि सी सेप काउंसलिंग होता है। एंड उसी तरीके से यार अगर जो आपका नाइन्टी परसेंटाइल यानी कि अप्रॉक्सीमेट हंड्रेड मार्क्स के राउंड में आता है, तब यार यहाँ पे चांसेस रहता है कि आपका होम स्टेट का एनआईटी का चांस रहता है, वो भी यार अगर जो टॉप का एनआईटी आपका होम स्टेट जैसे कि एनआईटी थ्री ये सब, तब तो खैर थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। लेकिन एक एवरेज अगर जो एनआईटी है एंड आपका होम स्टेट का एनआईटी है तो आपको मे बी होम स्टेट का एनआईटी देखने को मिल रहा होगा। अदरवाइज यार आपको स्टेट लेवल का गवर्नमेंट engineering कॉलेज आपको देखने को मिल रहे होंगे नाइन्टी परसेंटाइल अगर जो आ जाता है, यानी कि हंड्रेड मार्क्स के अप्रॉक्सीमेट में अगर जो आ जाता है। तो ये यार मैं जो है इन जनरल कैटेगरी को ध्यान में रख करके मैंने बात किया है ना। बाकी यार क्वेश्चंस पेपर यानी कि आज का 27 जनवरी शिफ्ट 1 का क्वेश्चंस पेपर एग्जैक्ट आपका जो क्वेश्चंस पेपर था वो मैं आपको टेलीग्राम में शेयर कर दूंगा, इसके साथ साथ आंसर की, ताकि आप लोग एग्जैक्ट मार्क एग्जैक्ट जो है मैच कर पाओ कि आपका एग्जैक्ट कितना मार्क्स आ रहा है, तो वो आंसर की भी मैं टेलीग्राम में शेयर कर दूंगा। टेलीग्राम में ज्वाइन करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ। बाकी यार 27 जनवरी शिफ्ट 2 यानी कि इवनिंग शिफ्ट में जो आपका पेपर अभी चल रहा होगा उसका भी बहुत ही जल्द वीडियो यानी कि जैसे एग्जाम हो जाएगा एनालिसिस वीडियो आ जाएगी इसी तरीके से। बाकी यार आगे यानी कि सेकेंड अटेम्प्ट का एग्जाम होगा, जोसा काउंसलिंग होगा, सी सेप काउंसलिंग होगा और भी JEE Mains से रिलेटेड हर एक छोटी छोटी अपडेट, यानी कि जब तक आपको कॉलेज में एडमिशन नहीं हो जाता है तब तक आपको सारे वीडियोज मिलता रहेगा। सो मेक श्योर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। बाकी बस इस वीडियो में यार यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ। तब तक के लिए thank you so much and wish all the best, bye bye, love you all, thank you so much, bye bye.